विजे हजारे ट्रोफी के फाइनल मुकाबले में राजिस्थान को 30 रनों से हराकर हर्याना ने इतिहास रच दिया है और पहली बार विजे हजारे ट्रोफी का खिताब अपने नाम किया है अब इस पूरे टॉर्नामेंट की बात करें तो हर्याना के लिए कई ऐसे स्टार्स उभर कराए जिनोंने इस पूरे टॉर्नामेंट में आल्ल राउंड परफॉर्मेंस दिया और अपनी टीम को ये टाइटल जिताने में एक एहम भूमी का निभाई सबसे बड़ा नाम आता है फास बोलर सुमित कुमार का जिनोंने इस पूरे टॉर्नामेंट में 10 मैचों में 18 विकेट चटकाए जिसके लिए उन्हें प्लेयर आफ दा सीरीज का अवार्ड भी दिया गया सिर्फ प्लेयर आफ दा सीरीज ही नहीं बलकि फाइनल मुकाबले में भी सुमित कुमार ने 3 विकेट चटकाए शांदार गिंबाजी की और अपनी टीम को ये खिताब जिताने में एक बहुत महतुपूर्ण भूमी का भी निभाई इसकी अलावा बात करें हर्शल पतेल की तो उन्होंने 10 मैचेज में 19 विकेट चटकाए युजुवेंदर चहल ने 9 मैचेज में 18 विकेट चटकाए और राहूल तेवतिया ने बैटिंग और बोलिंग दोनों डिपार्टमेंट में जब भी टीम को उनकी जरुवत पड़ी हमेशा अपनी काबिलियत से बढ़ चटकर परफॉम किया और इसी के साथ हर्याना ने पहली बार विजे हजारे ट्रॉफी का किताब अपने नाम कर लिया है अब इस टीम में कई ऐसे प्लेयर्स थे जिनका पिछला कुछ समय काफी अच्छा नहीं रहा था जैसे के हर्शल पटिल की बात करें तो रीसेंडली उन्हें आर्सीबी की टीम ने आईपिल दो हजार चॉबिस से पहले रिलीज कर दिया था जबकि युजवेंदर चहल की बात करें तो उन्हें लगातार ही टीम इंडिया से नजर अंदाज किया जाता रहा है लेकिन जब ये खिलाड़ी हर्याना के लिए विजए हजारे ट्रॉफी खिलने के लिए उतरे तो उन्होंने अपनी इस टीम के लिए 100% डिया और ये साबिट कर दिया कि वो हर्याना के लिए ही नहीं बलकि अगर उन्हें टीम इंडिया में भी खिलने के मौके मिलेंगे तो वो टीम इंडिया के लिए भी अपना बैस पाफॉमेंस जरूर देंगे अब अगर इस मुकाबले की बात करें तो पहले बल्ले बाजी करती हुए हर्याना ने 287 रनों का स्कोर बोर्ट पर खड़ा किया जिसमें अंकित कुमार के 88 और साथ में अशोक मनेरिया के 70 रन सामिलते राजिस्थान की बात करें तो अनिके चौधरी ने 4 विकेट चटकाए जिसके बाद राजिस्थान की टीम सिर्फ 257 रनों पर ओल आउट हो गई और हर्याना के लिए स्टार परफोर्मेस रही सुमित कुमार जिनोंने 3 विकेट चटकाए अर राहूल तेवतिया जिनोंने 2 वि और युज्वेंद्र जैसे प्लेयर्स क्या आपने इस पर्फोर्मेंस को IPL 2024 में भी कॉंटीन्यू कर पाएंगे और अपनी अपनी फ्रेंचाइस के लिए शानदार खेल दिखा पाएंगे आपकी क्या राय है हमें कॉमेंट करके बताएं और ऐसी ही वीडियो के लिए